जय हिंद साथियों, बहुत इंतज़ार करने के बाद मद्यनिषेध छः सौ नवासी की जो एग्ज़ाम डेट है, बिल्कुल फाइनल कर दी गई है आयोग के द्वारा और ऑफिशियल वेबसाइट पे जारी कर दिया गया है। जो भी अभ्यर्थी इच्छुक हैं इसको निकालने के लिए, उनको अब मेहनत को ट्रिपल करने की ज़रूरत है, डबल भी नहीं, क्योंकि मद्यनिषेध में काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन होगा। और इस कंपटीशन के दौर में अगर आप मेरिट बनाना चाहते हैं, कोई भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, आइदर आप जनरल हैं, ओबीसी हैं, कोई भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, तो आप 80 प्लस लाने का क्षमता रखिए तो रेस में बने रहिएगा। और मार्क्स में भी, रिटर्न में भी आपको 85 प्लस अटेम्प्ट करना होगा, जो कि सही अटेम्प्ट करने होंगे। तो एग्ज़ाम की तैयारी भी जोरदार करिए। आज मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब है, इसलिए मैं वीडियो को अच्छे से नहीं बना पा रहा हूँ। तो जो रणनीति होगी आगे रिटर्न और फिजिकल की, उस पर पूरा मेहनत करके अच्छे से हार्डवर्क करना पड़ेगा आपको, और उस हार्डवर्क के दौरान बहुत प्रॉब्लम फेस करना होगा। सभी को फेस करने के बाद आप नौकरी करेंगे, यानी मद्यनिषेध छः सौ नवासी पद के लिए चयनित होंगे। तो आप सभी अभ्यर्थियों को सबसे पहले रिटर्न पे फोकस करने की जरूरत है और रिटर्न के साथ साथ फिजिकल भी करना अति आवश्यक होगा। आप सभी पूरा का पूरा दम लगाएँ और मेहनत करें, और मेहनत सही दिशा में होनी चाहिए। मेहनत दो तरीके से होती है। एक मेहनत दिशाहीन मेहनत होता है, जिसका कोई दिशा नहीं होता है, और एक मेहनत जो होता है वो दिशा के टुवर्ड्स होता है, यानी उसके सामने चलने का काम करता है, साथ साथ चलने का काम करता है। तो आप लगातार जोर लगाएं। अब अब समय नहीं है दोस्त, अभी नहीं होगा। जो चौरासी सौ पंद्रह में छठा होगा वो बौखलाया हुआ होगा, तो वो बौखलाहट आपको निकालना होगा यहीं पर। छह सौ नवासी में आप अपना बौखलाहट को निकालिए और इसके लिए चयनित होइए। भगवान कहीं ना कहीं आपके लिए अच्छा चीज छोड़ा है, यानी जब चौरासी सौ पंद्रह में आप छठे हो तो मद्यनिषेध आपके लिए है, जो आपका भरपाई करेगा और आपको अफसोस नहीं होने देगा। मतलब आपके अंदर जो अफसोस रह गया है वो नहीं रहेगा, क्योंकि मद्यनिषेध भी बहुत जल्दी ज्वाइनिंग कराता है और बहुत जल्द ज्वाइन कराएगा, तो ये आपके लिए बहुत मतलब बेहतरीन चीज हो जाएगा। अगर चौरासी सौ पंद्रह में नहीं हुआ है और छह सौ नवासी में मद्यनिषेध में हो गया तो समझ लो ये रामबाण है। इसलिए मेहनत को ट्रिपल करो और पूरा का पूरा दम झोंको, पूरा का पूरा कंसंट्रेशन देना होगा इसके पीछे, तब आपका रिजल्ट जाके हंड्रेड परसेंट होगा। आप सभी को ढेर सारी बधाई और शुभकामनाएं। मेहनत करिए, लगे रहिए। मार्कोस टीम हमेशा आपके साथ खड़ी है। जय हिंद, जय भारत।